अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कश्ट होगा आपको? वही कश्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लाल्ची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू उनकी विद्वाओं की चीखिया और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सेनाओ का जो सरहदों पे जो युद्ध होता है वो सिर्फ सेनाओ का होता है वो सिर्फ सरकार का होता है कि उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक्ट जब महात्मा गांदी जी ने कहा था अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में तो उनके बनाए हुए हर उत्पादन का वहिश्कार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद में हिस्सा ले क्योंकि लदाख सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है भारत की असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है हम उसे किसी तरह से दुश्मनों के उनके गंदे इरादों में सफल नहीं होने दे सकते, तो क्या हम लोगों को इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए, कि जो Chinese जितनी भी goods हैं, जितनी भी उनने प्राडक्ट्स हैं, जिन भी companies में उनने इन्वेस्ट किया हुआ है, उनसे उनको returns आते हैं, revenues आते हैं, और्गिनाइजेशन्स उन सब का वहिशकार करें ताकि वो उस समपत्ति से जो यहां से इंडिया से इकट्व करके जाते हैं उस समपत्ति से हथियार खरीद के हमारे सेनिकों के सीने छन्नी करते हैं तो क्या हम इस यूद में हम चाइना का साथ दे सकते हैं आप बताइये यह क् करतव्य नहीं है कि हम अपनी सेनांक और अपने सरकार का साते तो हमें पतिग्या लेते हैं कि हम आत्म निर्भर बनेंगे और चाइनीज गुड्स को बिलकुल बॉयकॉट करेंगे और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे जैहिंद